नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत।
आम का सीज़न चल रहा है और इस सीज़न में हम आम की बर्फ़ी न खाएँ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, चाहे लॉकडाउन क्यों नहीं हो। तो चलिए आज हम घर पर बहुत ही आसानी से ये आम की टेस्टी टेस्टी मिठाई बनाते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये दो आम लिए हैं। मैंने यहाँ पर ये बादाम आम लिया है, लेकिन इसकी बजाय आप कोई भी आम ले सकते हैं। तो पहले हम आम को छील लेते हैं। बस थोड़ा सा कलर का ही डिफरेंस आता है, बाकी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। और इसके बाद हम इसको रफली कट कर लेंगे। बस आम कच्चा नहीं होना चाहिए, यानी कि रस भरा होना चाहिए। तो इस तरीके से हमने दोनों ही आम को कट कर लिया है। अब हम इन्हें मिक्सी जार में डाल देते हैं और ढक करके इसे पीस लेंगे। तो इस तरीके से हमने दोनों ही आम को पीस लिया है और आप देखिए इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। इसे पीसते टाइम मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि आम काफ़ी सॉफ्ट था। तो अब हम गैस पर एक पैन रख देंगे और इसमें एक टेबल स्पून घी डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ये आम का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पर दो कप टोटल ये आम का पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। मिठाई को परफेक्ट बनाने के लिए आप कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर लीजिए और उसी के हिसाब से ये मिठाई बनाइए। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे अब सेकना है ताकि रस अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। कुछ ही देर में रस उबलने लगा है तो अब आप गैस की आंच थोड़ी धीमी कर दीजिए, यानी कि मीडियम लो कर दीजिए, वरना इसके छींटे हमारे मुंह पर आ सकते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है और धीरे धीरे यानी कि मीडियम लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए सेकना है। इस तरीके से आम को सेक करके यदि हम मिठाई बनाएंगे तो हमारी मिठाई पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो जैसे जैसे ये उबलता जाएगा, यानी कि गाढ़ा होता जाएगा, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। इसे सेकने के लिए हमें लगभग 20 से 25 मिनट लगेंगे और हमारी आम रस की किट्टी बनकर के तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम इसे सेकते जा रहे हैं, ये गाढ़ा भी होता जा रहा है और इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो अब हम इसे थोड़ी देर और सेक लेंगे। तो लगभग पाँच मिनट लगे हैं और आप देखिए हमने इसमें जो एक टेबल स्पून घी डाला था वो भी रिलीज़ होने लगा है, यानी कि हमारी किट्टी बनकर के तैयार हो गई है। तो अब हम इसमें ये एक कप नारियल का बूरा डाल देंगे, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। इसी के साथ हम इसमें ये आधा कप मलाई डाल देंगे। तो दूध के ऊपर जो मलाई निकलती है वो ही ताज़ा मलाई हमने ली है। इस तरह की किट्टी बना करके आप फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। लगभग एक से दो महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। बस इसे अच्छे से पैक करके रख दीजिए और जब कभी आपको मिठाई खाने का मन करे तब आप तुरंत बनाइए। तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट लगे हैं और आप देख सकते हैं कि नारियल का बूरा और मलाई इसमें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसमें आधा कप चीनी डाल देंगे। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि कई बार आम पर भी डिपेंड करता है कि आम खट्टा है या मीठा है। चीनी डालने के बाद फिर से हम इसे लगातार चार से पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे, जब तक कि चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है।
चीनी डालने के बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाएँगे। इसे और भी अच्छा लुक देने के लिए मैं यहाँ पर दो बूंद मैंगो एसेंस की डाल रही हूँ, लेकिन ये टोटल ऑप्शनल है। अब इसे हम फिर से मिला लेंगे। तो आप देखिए इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है और जो हमने इसमें चीनी डाली थी वो भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो यानी कि हमारी आम की बर्फ़ी बनकर के तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं चीनी इसमें मेल्ट होने लग गई है और जो हमने इसमें मलाई डाली थी वो भी घी बन करके इस तरीके से निकलने लगा है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे और इलायची पाउडर को भी मिला करके गैस बंद कर देंगे। लीजिए मिठाई बनकर तैयार है। अब हमने यहाँ पर एक ट्रे ली है, इसे हम घी से हल्का सा ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो बटर पेपर भी लगा सकते हैं। और जो हमने मिठाई बनाकर तैयार कर रखी है वो ट्रे में डाल करके स्पैचुला की हेल्प से इसे एक जैसा शेप दे देंगे। तो ये लीजिए मिठाई को हमने अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसके आधे हिस्से में थोड़ी सी ये पिस्ता की कतरन डाल देंगे और जो बाकी बचा हुआ आधा हिस्सा है इसका, इसके ऊपर हम थोड़ा सा ये चांदी का वर्क लगा देंगे, जिससे ये मिठाई दिखने में और अच्छी लगेगी। थोड़ी सी बादाम की कतरन भी डाल देंगे और इसे सेट होने के लिए लगभग आधे घंटे के लिए हम रख देते हैं, जिससे कि अच्छे से ठंडी हो जाएगी। लगभग आधा घंटा हो गया है और मिठाई अच्छे से सेट हो गई है। इसे सेट करने के लिए आपको फ्रिज में रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये ठंडी होने के बाद आसानी से अच्छे से सेट हो जाएगी। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो पीस आप अपने हिसाब से इसके छोटे या बड़े कर सकते हैं। अब हम धीरे से मिठाई को निकाल लेते हैं। इस तरीके से स्पैचुला से कट करते हुए हम निकालेंगे, क्योंकि मिठाई काफ़ी सॉफ्ट है। तो ये देखिए मिठाई कितनी आसानी से निकल गई है और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर देखने से ही बस मुंह में पानी आने लगा है ना। तो बहुत ही बढ़िया हमारी ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो इसी तरीके से हम सारी मिठाई को निकाल लेंगे। तो लीजिए हमारी ये आम की बर्फ़ी बनकर के तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं दिखने में ये कितनी सुंदर लग रही है। तो खाने में तो टेस्टी होगी ही। तो बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम सामान में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है। तो नारियल का बुरा और मलाई हमारे घर पर अवेलेबल रहती ही है। तो आम का सीज़न चल रहा है, जल्दी से आप ये मिठाई बनाइए, सभी को खिलाइए। और रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।